एक वर्ड होता है रिलायंस। ये वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा। ये वर्ड मिस्टर मुकेश अंबानी से रिलेटेड है, लेकिन क्या आपको इसकी मीनिंग पता है? इसका मतलब होता है किसी पर्सन पर या फिर किसी चीज़ पर भरोसा या फिर विश्वास। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, I have got reliance on my family, मतलब मेरी फैमिली पर मेरा भरोसा है या फिर विश्वास है। I have got reliance on my family. एक और एग्जांपल है, I will never falter my reliance on you. इसका मतलब ये हुआ मेरा तुम पर जो भी भरोसा है मैं उसको कभी फॉल्टर नहीं होने दूंगा। फॉल्टर नहीं होने दूंगा इसका मतलब मैं उसे कभी लड़खड़ाने नहीं दूंगा या फिर डगमगाने नहीं दूंगा। I will never falter my reliance on you. अगला हमारा वर्ड है सोबरिंग। ये एक एडजेक्टिव है। इसका मतलब होता है कुछ है जो सोचने के लिए मजबूर कर देने वाला है या फिर गंभीर कर देने वाला है। For example, it's really sobering, how could his wife do so. मतलब ये सच में सोचने पर मजबूर कर देने वाला है कि उसकी वाइफ ऐसा कैसे कर सकी। It's really sobering, how could his wife do so. एक और एग्जाम्पल है, that bad news created a sobering effect on all of us. मतलब उस बुरी न्यूज़ ने हम सब पर एक गंभीर कर देने वाला प्रभाव जमा लिया। That bad news created a sobering effect on all of us. अगला हमारा वर्ड है हॉल्टिंगली। इसका मतलब होता है अगर आप कुछ कह रहे हो या फिर आप कुछ कर रहे हो तो वो रुक रुक कर कहना या फिर वो रुक रुक कर करना, बिकॉज ऑफ नर्वसनेस। मतलब आप किसी चीज़ के लिए श्योर नहीं हो या फिर आप किसी चीज़ के लिए कॉन्फिडेंट नहीं हो। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, when I delivered speech for the first time I was speaking haltingly. इसका मतलब ये हुआ जब मैंने पहली बार स्पीच दी तो मैं अटक अटक कर बोल रहा था या फिर मैं रुक रुक कर बोल रहा था। When I delivered speech for the first time, I was speaking haltingly. एक और एग्जाम्पल है, I saw your neighbour coming his home haltingly. मतलब आप किसी से कह रहे हो कि मैंने तुम्हारे पड़ोसी को घर में लड़खड़ाते हुए आते हुए देखा। I saw your neighbour coming his home haltingly. अगला हमारा वर्ड है प्लीज़। ये वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा और बहुत बार यूज़ भी किया होगा। इसका सिंपली मतलब होता है कृपया, या फिर इसे इस सिचुएशन में यूज़ कर लेते हैं जब हम किसी से कुछ रिक्वेस्ट करते हैं। लेकिन अगर मैं इसे डीपली समझाऊं तो इसको दो सेंस में यूज़ करते हैं। अगर इसे हम एक एक्सक्लेमेशन के रूप में यूज़ करते हैं तो इसका सिंपली मतलब होता है कृपया, मतलब किसी को पोलाइट वे में कुछ पूछने के लिए या फिर किसी को पोलाइट वे में कुछ कहने के लिए। लेकिन इसे हम अगर एज अ वर्ब यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है किसी को खुश करना या फिर किसी को संतुष्ट करना। तो चलिए दोनों तरह के कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। May I come in please. यहाँ पर आप विनम्रतापूर्वक किसी से पूछ रहे हो, मतलब यहाँ पर फर्स्ट वाला सेंस यूज़ किया जा रहा है किसी से पोलाइट वे में कुछ पूछने के लिए। तो इस लाइन का मतलब होगा कृपया क्या मैं अंदर आ सकता हूँ। May I come in please.
एक और एग्जाम्पल है, I tried my best to please her but her pretensions are endless. मतलब मैंने उसे खुश करने की अपनी पूरी कोशिश की, लेकिन उसके जो नखरे हैं वो कभी ख़त्म ही नहीं होते। I tried my best to please her but her pretensions are endless. अगला हमारा वर्ड है टिटर। इसको एज अ नाउन और एज अ वर्ब दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। मतलब अगर हम इसे एज अ नाउन यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है दबी हुई हंसी, और अगर इसे हम एज अ वर्ब यूज़ करेंगे तो इसका मतलब होगा दबी हुई हंसी हंसना। नॉर्मली ऐसी हंसी हम तब हंसते हैं जब हम नर्वस होते हैं या फिर हम ये सोचते हैं कि यहाँ पर हमें नहीं हंसना चाहिए, लेकिन फिर भी उस टाइम पर हमें हंसी आ जाती है, तो उसको दबाकर हम हंसते हैं। तो ऐसी दबी हुई हंसी को हम बोलते हैं टिटर। तो चलिए कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं, जैसे some people try to titter while being tickled. Tickle का मतलब होता है गुदगुदी करना। तो इस लाइन का मतलब होगा कुछ लोग होते हैं जब उन्हें गुदगुदी की जाती है तो वो अपनी हंसी को दबाने की कोशिश करते हैं, मतलब दबी हुई हंसी हंसने की कोशिश करते हैं। Some people try to titter while being tickled. जैसे एक और एग्जांपल है, my sister cracked a joke, I didn't want to laugh but nevertheless I had to titter. इसका मतलब ये हुआ मेरी सिस्टर ने जोक मारा, मैं हंसना नहीं चाहता था लेकिन फिर भी मुझे अपनी दबी हुई हंसी में हंसना पड़ा। My sister cracked a joke, I didn't want to laugh but nevertheless I had to titter. अगला हमारा वर्ड है अस्क्राइब। इसका मतलब होता है किसी चीज़ के लिए किसी को उत्तरदायी ठहराना या फिर किसी को श्रेय देना। जैसा अगर मैं एग्जांपल लूँ, he ascribed his failure to bad luck. इसका मतलब ये हुआ उसने अपनी असफलता के लिए अपनी बुरी किस्मत को उत्तरदायी ठहराया। मतलब उसने ये बोल दिया कि जो भी वो असफल हुआ वो अपने बैड लक की वजह से या फिर अपनी बुरी किस्मत की वजह से फेल हुआ। He ascribed his failure to bad luck. जैसे एक और एग्जांपल देखते हैं, he ascribes all his success to his wife. इसका मतलब ये हुआ वो अपनी पूरी सफलता के लिए अपनी वाइफ को उत्तरदायी ठहराता है, मतलब अपनी पूरी सफलता का श्रेय अपनी वाइफ को देता है। He ascribes all his success to his wife. और नेक्स्ट वर्ड इज़ हैसल। इसका मतलब होता है कोई परेशानी या फिर मुसीबत की स्थिति। For example, it's such a hassle to travel with so many bags. मतलब बहुत सारे बैगों के साथ ट्रैवल करना ये सच में एक मुसीबत की स्थिति है या फिर परेशानी है। It's such a hassle to travel with so many bags. One more example, I always go by my bike, it's less hassle than a bus. इसका मतलब ये हुआ मैं हमेशा अपनी बाइक से जाता हूँ, मतलब जो बस में परेशानी होती है उससे कम परेशानी मेरी बाइक में होती है।
I always go by my bike, it's less hassle than a bus. अगला हमारा वर्ड है अल्टीमेटली। इसका मतलब होता है आखिरकार या फिर अंत में। For example, ultimately the decision is yours. इसका मतलब ये हुआ आप किसी से कह रहे हो कि आखिरकार जो निर्णय है वो तुम्हारा है। Ultimately the decision is yours. एक और एग्जाम्पल है, ultimately the couples decided to get married in a temple in order to save money. It means आखिर में कपल्स ने पैसे बचाने की वजह से एक मंदिर में शादी करने का निर्णय लिया। Ultimately the couples decided to get married in a temple in order to save money. अगला हमारा वर्ड है एक्सल्टेंट। इसको हम किसी पर्सन के लिए यूज़ कर सकते हैं, मतलब किसी जीत की वजह से बहुत ज़्यादा खुश होना, या फिर कुछ काम किया गया है उसकी वजह से बहुत ज़्यादा खुश होना, या फिर उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्राउड फीलिंग होना। For example, when team won the match fans give an exultant shout. इसका मतलब ये हुआ जब टीम ने मैच जीता तो वहाँ पर जो भी फैंस थे उन्होंने जीत की खुशी की वजह से चिल्लाया। When team won the match, fans gave an exultant shout. एक और एग्जाम्पल है, an exultant leader made a lot of promises. इसका मतलब ये होगा कि एक जीत में खुश हुआ हुआ लीडर है, उसने बहुत सारे प्रोमिसेस किए। An exultant leader made a lot of promises. Next one is used to. इसको आप अकस्टम टू भी बोल सकते हैं। इसका मतलब होता है किसी चीज़ का आदी होना या फिर किसी चीज़ की लत लगे हुए होना। For example, I am used to getting up early in the morning. इसका मतलब ये होगा कि मैं सुबह जल्दी उठने का आदी हूँ। I am used to getting up early in the morning. My father is quite used to watching TV. मतलब मेरे जो पापा हैं उन्हें काफ़ी आदत है टीवी देखने की। My father is quite used to watch TV. तो गाइज़ आपके लिए होमवर्क है, आपको यूज टू के ऊपर अपने खुद के दो या तीन सेंटेंसेस बनाकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। Thank you so much for watching this video. Take care.